यां मां ai नमस्ते मेरा नाम सुभ८ है और आप मुझे बियन आप बिहार पे देख रहे रहे हैं लगातार एक-दो देन से वीडियो मेरा आ रहा है इसका मतलब जैसा लग रहा है कि ये मतलब जो फाइल बंध हुआ था वो खुल गया है कल ही हम आप लोगों को बताये थे कि 12 दिसंबर को क्योंकि भुक्तान का रास्ता जो खुलेगा वो सुप्रीम कोट से खुलेगा और केस अल्डेडी चल रहा है सदन में हंगामा हो गया रोड पर हंगामा हो रहा है सोसल मेडिया पर पूरा सहरा का मैटर चाया हुआ है इसका सीधा असर सुप्रीम कोट पे हुआ है मतलब सुप्रीम कोट का मतलब यह है कि जो लोग इन भॉल्ब हैं जो एड़वोकेट हैं जो कमिटी बनी हुई है इसका असर हुआ है और फाइनल लिस्टिंग आ गया है पीनक पानी महंती वाले केस का बारा आठ का कल तक टेंटेटिव दिखाया जा रहा है लेकिन अभी यह कनफर्म हो चुका है और आइटम नमबर 32 मतलब 32 नमबर पर कोट नमबर 4 में यह मामला लिस्ट हो चुका है और उससे बड़ी खुशी कि यह बात है कि अगर 30 जुलाई वाला में यह लिस्टिंग था अगर उस दिन सुनमाई होता तो सहारा का मैटर नहीं उठता सिधा बात है कि सहारा का जो मैटर है वो उसके लिए तो दिसमबर तक टाइम दिया हुआ है कि दिसमबर तक पेमेंट क हुआ ही है हां सीता रमन जी के पास नहीं पहुचा था अमिजसा जी के पास पहुचा था लेकिन हम लोगों ने पेपर भेजवा दिया था और बहुत बाखुबी लोगों ने गाउगाउ से के लोग इंवेश्टर हैं और सारे लोग पोटल पे आके अपलाई करके 86,000 क्रोर का क्लिम किये हैं यह बहुत बड़ी बात है अब इसको बेकार नहीं जाने देना है इस मुद्दा को एकदम जॉलन सील बना के रखना है यहीं काम है हम लोगों का जो लोग जहां पे कर सकते हैं वो लोग कर रहे हैं जो अंदूलन कर रहे हैं पिया ये लगा रहे हैं सुप् नमबर वाला भी सुनवाई होके रहेगा फिलहालग बारा वाला जो डेट है वो कनफर्म हो गया है 32 नमबर पे केस्ट हो गया है बारा अगस्त को कोट नमबर चार में और मैटर केवल और केवल सहारा कहीं सुना जाएगा इसका कनफर्मेशन हम दे रहे हैं कैसे क्यूंकि जो अगरवाल जी वह इसी मामले में सहारा वाले में ही एकुमास क्यूरी है कोट के सहाया के रूप में है उनके द्वारा नया डाइरेक्शन के लिए 30 जुलाई को फाइल किया गया था कि हम आगे क्या करें तो 30 जुलाई को तो डेट नहीं मिला था लिस्टिंग नहीं हो पाई थी फिर 6 को भी नहीं हो पाई 12 वाले में ये मामला लिस्ट हो चुका है और केवल गौरो अगरवाल जी के आये पे सुनवाई होगा इसका मतलब सहारा पोर्टल से रिलेटेड कुछ नया डाइरेक्शन के लिए कमीटी गई हुई है सुप्रिम कोट से क्योंकि जो इस्तिती है रिस सब्मिसन के बावजूद भी इस्तिती नहीं बदल रही है एक परसेंट लोगों का भी भुगतान नहीं हो पाना ये सीध करता है कि जो सिस्टम है वेरिफिकेशन का यह फेलियोर है इसके लिए कोई तीसरा रास्ता अपनाना चाहिए जो पोर्टल पर लोग अपलाई कर दिये हैं उनका वेरिफिकेशन का कोई और तरीका अपनाए अब सुप्रिम कोट में ही मामला है बहुत बिद्वान बिद्वान लोग है इस कमीटी में और जो भी दिछा निदेश आए तकि लोग का पैसा रिलीज हो पाए यहां तो सरकार बोल रही के पैसा मेरे पास है लेने वाला लोग नहीं है और यहां है कि पैसा लोग प्रिंस्पल प्लस उसका एक लाग क्रोर इंट्रेस्ट अर्धाल करोर तक का डिमांड जा चुका है सरकार के पास जिसका भी पेपर चेक कर रही है और मात्र दस हजार जिसका कोई और चित नहीं है कि दस जार से आप सुरू करें ना लिक्विडेशन हो रहा है कमपणी का ना कहीं से कुछ आदेश आया है ना सहारा बोल रहे हैं कि हमारे पास संपति नहीं है कि हम नहीं दे सकते हैं सहारा तो अभी भी प्रोफिट में डिकलेर कर रहे हैं जो मेरे पास फाइनन्सियल आया है तो आप 10,000-20,000 देने का निरने कैसे कर सकते हैं जब सहारा बोले के सफिसियंट है मेरे पास हम बेज के ला देंगे तो आप पहले जो पैसा उसको खतम कर देंगे फिर सहारा से डिमांड करेंगे हम लोग दसजर वाला करेटीरिय TC चाहिए और एक परसेंटेज में जिसका जिस रेष्यू में जम्हा है उस रेष्यू में भुक्तान hoना चाहिए कोई बड़ इस उन नहीं है इशार को क्यों लिए हुए हैं तो सहारा ने दिया तो लिए हुए है तो कोई क्राइम है नहीं अगर हो ही गया है तो इसको मिटरलाइज करना है कि खतम कैसे होगा ITR का कोपी माँगना इसके लिए income tax सहरा को पक्रे हुए कि बिना ITR का अपने जमा किया fine penalty लगाया आज लेंदार तो बोल रहा है कि हमारा अगर 100 bond है 100 membership है तो हम ही है हमको आप दीजिये और मेरे income tax plan पर चाहा दीजिये उसका ITR का income tax return हम भरेंगे income tax की liability आईगे तो हम जमा करेंगे TDS आप काट ही सकते हैं अगर ब्याज दीजियेगा तो ब्याज देने का बात हो नहीं रहा है बहुत ऐसा ऐसा issue खरा किया गया है जो portal के deficiency के रूप में जिसको खतम किया जा सकता है माननिय सुप्रीम कोट के guideline में आद उनके समक्ष रखके कि ये दिक्कत आरे सहारा डाटा नहीं दे रही है तो सहारा को कब तक बीच में सहारा से इंतिजार किजिएगा पैसा आपके पास है जमकरता आप तक पहुंच चुके हैं पैसा दे के खतम करिए दो मिनट में सहारा का डाटा सरा आ जाएगा आप सहारा को 30 दिन का जो समय दिया गया है कि पूर्टल पर अगर जो सहारा नहीं भेरिफाइक कर पार आई है मेंबर्सिप फर्म नहीं जम अपलोड की तो जो आ गया पेपर उसको सही मान लिया जाएगा सहारा का मेंबर्सिप सहारा कुछ आपके पास आ जाएगा खाली सुप्रीम कोड को एक दिशा ने देश देने की जरूरत है कि अगर 30 दिन में सहारा ने अपना डाटा अपलोड नहीं किया तो जो पूर्टल पर आ चुका है उसको सही मानते हुए उनके प्रिंस्पल का भु तो प्रिंस्पल तो लेने का हकदार हुख कभी भी है मिचुरिटी से आपको क्या मतलब है कि 23 वाला का तो रास्ता आप निकालिए या सहारा पर करवाई करिए कि 23 के बाद वाला के लिए ओफिस खोलके करे जो भी करना हो इसमें जल जरूरत थी और वहीं होने जा रहा है 12 अगस्त को सहारा वाला मामले की सुनवाई होगी या कुछ नया डाइरेक्शन पोटल से रिलेटर आ सकता यहीं बड़ी नियूज थी तो आज भी आपको अपडेट कर देते हैं वीडियो का लंबा नहीं करत हैं और तुरंट तुरंट जैसे अपडेट आएगा हम लोग बताते रहेंगे आपको अभी के लिए इतना ही और एक न्यूज लास्ट में आप लोग को बता देते हैं वहुत लोग पहले ही सुनके चले जाते हैं वीडियो से कि सेभी में हमने आर्टी जो किया था उसका स्टरेट हैं घराब दो लेकिन आया था तीस दीन में आख और फिर बिक में लिस्ट करा लिया गया तो तैरा तरीक कोहीं, 13 अगस्त को तीलंगना हाई कोट में है मामला, स्टार का, और 12 तरीक को स्प्रीम कोट हो गया, 19 तरीक को आपका सहारा लाइफ का है मामला, और 27 तरीक को क्यू सब का NCLT मामला में है, और लास्ट में 3-4-5 सितंबर तो जो मुख्य मामला है सहारा सेवी का कंटेंट के केस जिसमें बहुत दिनों से लोग इंतिजार कर रहे हैं कि फाइनल इसका निर्ना तुआ गया है इसमें कोट अपने हिसाब से क्या निर्नाय करती क्योंकि सेवी की लेंदारी है कंपनी पर आ समय पे चला गया है ताकि इस डोनों को मैच करा देना है कि रिएल स्टेट से लेकर और सोसाइटी तक सब सहारा ही गुरूप की थी और वहीं पैसा घूमते हुए आया है क्योंकि सहारा अपना गल्ति खुद क्यों मान ही नहीं सकती सिस्टम में यह कि जो अपने डेविट ए डेविट लगा होगा कि हमने भूगतान कर दिया वह गलत हो जाएका उसमे हमें एक मीनट में अंधर चले दाए क्यों इसलिए सहारा अपना गल्ति कभी इसेट कर है अभी तक कोटे या निसकर्स पर कि रियल स्टेट से को सुसाइटियों का भुक्तान कैसे हो नहीं तो सारा पैसा जो जमा है वो चला जाएगा का रिकवरी में सेवी के इंकम टेक्स के जी एस्टी के तो जरूरत इस बात की है कि पहले जो पैसा पड़ा हुए वो लोगों तक पहुंच जाए खेर सेवी वाला जो आटी आई में जबावाया है अगले वीडियों बताते हैं अभी के लिए इतना ही बने रहें आप लोग धन्यवाद